हेलो फ्रेंड्स, Pri's Kitchen and Vlogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि एलोवेरा के बारे में, इसके फ़ायदे और इसके गुण, तो ये हमारे शरीर के लिए कितना लाभकारी है। स्वस्थ रखने के लिए इंसान वह हर तरीके व मेहनत करता है जिससे उसका शरीर स्वस्थ रहे। हर इंसान की सबसे बड़ी दौलत उसकी सेहत होती है। इंसान की रोग प्रतिरोधक क्षमता एलोवेरा के उपयोग से बढ़ती है। तो हम एलोवेरा के बारे में बात करेंगे, इसकी दमदार खूबियों के बारे में बात करेंगे। एलोवेरा के फ़ायदे से मोटापे से मुक्ति मिलती है और बीपी भी कंट्रोल होता है, शुगर नहीं होती है और गैस की प्रॉब्लम और चेहरे में निखार आता है। तो जानिए किस बीमारी में कैसे करें एलोवेरा का इस्तेमाल। एलोवेरा से आप काफ़ी सारे रोगों से मुक्ति पा सकते हैं। एलोवेरा का आयुर्वेद में बहुत ही ज़्यादा आयुर्वेदिक उपयोग किया गया है। एलोवेरा हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। एलोवेरा को आप खाली पेट लें, सुबह आप ब्रश करें, उसके बाद में आप एलोवेरा, ताज़ा एलोवेरा आप एक तोड़ लें और उसे छील करके उसके अंदर का गूदा दो से तीन चम्मच आप खा लें। इससे आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है और रोगों की रोकथाम में भी बहुत ही लाभकारी है। एलोवेरा को आप किसी भी मौसम में उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके पास ताज़ा एलोवेरा नहीं है तो आप मार्केट से जेल भी ले सकते हैं। एलोवेरा हमारे शरीर के लिए बहुत ही गुणकारी है। जैसे अगर कहीं घाव हो जाए तो वो घाव को भी भर सकता है, कहीं सूजन हो जाए तो उसमें भी लाभकारी है। रक्त शुद्धि करता है, ब्लॉकेज को साफ करता है और डाइजेस्ट सिस्टम को सही करता है। लीवर के लिए बहुत अच्छा और उपयोगी औषधि है। इसे आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप घर के किसी भी गमले में छोटा सा एक तोड़ करके एलोवेरा लगा दें, ये आसानी से उग जाता है किसी भी मिट्टी में और फ़ायदेमंद भी होता है। इसमें पोषक तत्व, अमीनो एसिड, विटामिन्स, मिनरल्स होते हैं। इससे विटामिन ई, ए और सी, जिंक, मैग्नीशियम, कैल्शियम और प्रोटीन से भरपूर होता है। एलोवेरा के उपयोग से आप काफ़ी सारे रोगों को कंट्रोल में रख सकते हैं। ये कुछ एलोवेरा के बारे में जानकारियाँ थीं। तो मैंने आपको बताया था कि आप ताज़ा एलोवेरा लेकर छील करके और चम्मच से इसका गूदा निकाल करके खाइए, ये बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। कड़वा है मगर फ़ायदे से भरपूर है, आपकी सेहत स्वास्थ्य के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको इसी तरीके से मिलती रहे। धन्यवाद।